जी स्टूडेंट्स, आप भी अपनी बुक का पेज नंबर 58 में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में आपको क्या पता चला ह्यूमिडिटी का। सेकंड पैराग्राफ अगर आप देखें फर्स्ट का ही, तो यहाँ पे आपका है ये आ जाएगा कंडेंसेशन, ठीक है। कंडेंसेशन जो होता है, if the temperature of air is high then the capacity to absorb water vapors is also high, ठीक है। जब एयर में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो वाटर वेपर्स जो है वो टेम्परेचर जो है अपने साथ पानी को बुखारात की सूरत में बना लेता है, ठीक है। बुखारात में जब बन जाते हैं, if air become full of water vapours then at the particular particular temperature the process of condensation start in air. तो इस वाटर वेपर्स जब बहुत ज़्यादा एयर हवा के अंदर हो जाते हैं तो वो जो है वो क्या करते हैं, वो कंडेंसेशन प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं हवा के अंदर। In this process water vapours turn into rainfall. ये वाटर वेपर्स पानी के ए, पानी यानी मतलब बारिश की सूरत में ज़मीन पे गिरते हैं। If temperature of atmosphere decreases, जैसे ही टेम्परेचर आबो हवा का कम होता है, its capacity to wat absorb water vapours also decrease and at the at a particular temperature condensation start in air. सही है। Due to uh, cold, the water vapors convert into clouds, rain, snow, hail and dew etc. Dew कहते हैं शबनम के कतरे को, ठीक है। हील कहते हैं ओले वगैरह को, इस तरीके से स्नो बर्फ़ को कहते हैं और रेन बारिश को, ठीक है। यानी इसमें उन्होंने बताया हमें जब हमारी ज़मीन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो क्या होता है कि पानी जो है वो बुखारात की सूरत में वाटर वेपर्स बन के ज़मीन से एयर में चले जाते हैं, ठीक है। यानी लेक लेक से, रिवर से, ओशन से पानी ऑब्ज़र्व जब हो जाता है तो वो क्या होता है, वो आपकी एयर के अंदर वाटर वेपर्स बन जाते हैं, यानी गैस की सूरत बन जाते हैं। जब वाटर वेपर्स एयर में बहुत ज़्यादा गैदर हो जाते हैं तो पानी नमी आ जाती है, ठीक है। यानी presence of water in air is called क्या है, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी प्रोसेस स्टार्ट होता है। उसके बाद जब बहुत ज़्यादा नमी आ जाती है तो वो फिर ऊपर चले जाते हैं, वो क्लाउड्स की फॉर्म इख्तियार कर लेते हैं और क्लाउड्स की फॉर्म में जो है वो water vapours turn into water, पानी वाटर वेपर्स जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वाटर में। और जब फिर रेनफॉल होती है तो उसको हम क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेशन, ठीक है। अब हम प्रेसिपिटेशन के बारे में जानेंगे कि प्रेसिपिटेशन में होता क्या है, ठीक है। तो प्रेसिपिटेशन अगर आप देखें, the precipitation and its type, the fall of water drops on the surface of earth Liquid or solid form is known as precipitation. ठीक है, प्रेसिपिटेशन क्या है कि water drops on the surface of earth in liquid, चाहे वो रेनफॉल की सूरत में हो या स्नोफॉल की सूरत में हो, ठीक है, यानी सॉलिड फॉर्म स्नोफॉल की सूरत में, तो इसको हम क्या कहते हैं? प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन की जो टाइप्स हैं वो डिफरेंट हैं, जैसे rain, snow, hail, hail storm are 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 the types of precipitation. ठीक है, यानी बारिश, बर्फ़ और ओलों का पड़ना जो है वो प्रेसिपिटेशन कहलाता है। ठीक है, अब आपने अपना काम वर्क करना है और वर्क आपने कैसे स्टार्ट करना है, अपने सेवनटीन फोर ट्वेंटी वन लिखना है होमवर्क, और डे होगा आपका मंडे। ठीक है, उसके बाद आपने your name six लिखने हैं, पेज नंबर सिक्सटी फाइव आ जाएगा आपका। एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी एंड प्रेसिपिटेशन। ठीक है, exercise number one, give short answers. आपने क्वेश्चन नंबर वन लिखना है, डिफाइन प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन की डेफिनेशन लिखेंगे, टू फिंगर गैस दोनों साइड पे देंगे। The fall of water drops on the surface of earth in liquid or solid form is known as precipitation. फिर इसके बाद डिवाइडिंग लाइन ड्रॉ करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है define humidity. Humidity the presence of water in a atmosphere या इन एयर। ठीक है, the presence of water in atmosphere, atmosphere कहते हैं आबो हवा में। ठीक है, आबो हवा में is called humidity, humidity कहलाता है। सही है। Condensation, that is the question number third. Condensation in this process water vapours turn into water is known as condensation. इसके बाद आपने डिवाइडिंग लाइन लगानी है। कल हम क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का। ठीक है, इंशाल्लाह आपको समझ आ गई। अल्लाह हाफिज़।